अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज Z5 के साथ बिलकुल फ्री खोईले की खाल में से निकले हीरो की कीमत भी तो किसी की अंगूटिया किसी के हार में जाकर ही भढ़ती है ना सूरच और लाब में से निकले हीरे भी अकर वही चमक भी खेरेंगे तो ग्राहक उनका भविष्या खुद सुधार देंगे और मासू जो चीज देश का मिडल क्रास ग्राहक भी खरीच सके उसका फ्यूचर सेट होना तो तय है ना यह रीम इस वाइक नाइस पर यह सब करने के लिए पैसा कहां से आएगा हम अल्रेडी बहुत बड़ा अमांट बढ़ा इंवेस्ट कर चुके इंके सर मुझे हमारी कंपनी से एक भी पैसा नहीं चाहिए सूरच तो अल्रेडी बैंक पानिश्मेंट से बात कर चुकी हूँ वो तैयार है जैसे उनके साथ एक्जेक्यूशन प्लान शेयर करूंगी वो इन्वेस्ट करने को रेडी है शबबाश केस है अज धिरेन की याद दिला दी तुने वो हमेशा कहते थे अपने सपनों पर अमल नहीं करोगे तो फिर आगे कैसे बढ़ोगे रिस्क कहां लेना चाहिए उसकी समझ है तुझे अब जैसे जैसे अपने फैसले खुद लेती जाएगी बिजनेस की बाकी बारी क्या भी अपने आप समझती जाएगी बार ये देखिए मासू सूरच आप भी देखिए मैंना पिल्कुल नई टीम बढाऊंगी और उसमें जाधा तर औरते ही होंगी और इसी घर से काम करके पेमिन्ट दूंगी मा और सास के रूप मैंने तुझे बहुत कुछ सिखाया केसर और आज तुने जो अपने सपने की तस्वीर दिखाई मुझे बहुत गर्व है कि तु सिर्फ मेरी बेटी ही नहीं है मेरी होने वाली बहू भूबी है कि अगरी बहुत ही एक्सेलेंट आइडिया है यह फ्यूचर में जो जो प्रोब्लम सा सकती है तुमने उसका सिल्यूशन पहले ही सोच लिया है I just hope कि तुम्हें बहुत-बहुत-बहुत सक्सेस मिले के सर मारा अशिर्वात हम्मेशा तारी साथे जवेटा माम बेनी कृपा तारा पर हमेशा रहे और तारा बद्धा सपना साथ चाथ है I hope आस्मान में उच्छा उडने के बाद केसर सेफली घर पर लैंड भी करेगी and I wish कि यह अपने सपने के साथ-साथ आपका संकल्ब भी पूरा करें केसर पंडिजी बता रहे थे कि नेक्स्ट वीक एक दिव्यम हो रहत है और वो शादियों के लिए बहुत शुभ है So what do you say केसर तुम मुझसे शादी करोगी नहीं नहीं C5 आप डाउनलोड करें और देखें सारे एपिसोड बिलकुल फ्री